किसान भाईयों सभीक और आम्राम यूविका मसुरूम पर आपका स्वागत है जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं हमने ये नए सीजन के लिए जो है कंपोस्ट बनाना चालू कर दिया है आपको वीडियो में एक आदमी इसको बिगोता हुआ भी दिखाई पड़ रह है जिससे कि उसके अंदर जो आपका नमी का कंटेंट है वो सही से हो जाए क्योंकि आपका जो बेगोने का सही तरीका है वो ही इसके अंदर 70-80% की नमी को पूरा करता है देखिए दोस्तों ये हमारी सर्सों की तूड़ी है कभी किसी किसान भाई को यह लगे कि यह नोंने क यह हूं का भूसा ले रखा है इसके बाद की जितनी भी सारी प्रोसेस हैं मैं आपको सिलसिलेवार तरीके से देखाऊंगा जो जो भी इसके में थड़े और बहुत से लोगों का जो है हमेसा डाउट रहता है कि सर्सों की तूड़ी में कैसा माल निकलता है तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ इसमें सही उत्पादन आता है और किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं है बस यह है कि यह वोल्यूम थोड़ा जादा लेके चलना पड़ता है इसका जैसे अगर आप 1000 किलो गेहूं का भूसा ले रहे हैं तो आपको सर्सों की तूड़ी लगबग जो है जो आगे का जो भी काम है वो मैं किसी नेक्स्ट वीडियो में देखाऊंगा मुझे उम्मीद है आप यहां तक भी गई जानकारी समझ पाए होंगे भाईयो इसको 48 गंटे बहगोने के बाद हम इसमें सारा जो मेट्रियल है वो एड करेंगे जैसे कि आपको यह सामने M.O.P. का बैग दिख रहा है तो यह M.O.P. जो है हमारी दो ही रंग में आती है आपको एक तो यह हमारा जो है लाल रंग है दूसरा सफेद है I.P.L. कमपनी की जो है दोस्तो वो सफेद रंग में आती है तो आपको M.O.P. ही यूज करना है देखिए दोस्तो यह यूरिया है और M.O.P. की जगए आजकल मार्कीट में और भी जैविक पोटास के नाम से बहुत कुछ चल रहा है तो आपको उनका यूज नहीं करना है यह दोस्तो हमने इसके उपर जगए जगए चोकर के और यूरिया के बैग खोले होई है इनको अच्छी तरह से खोल करके इन सब के उपर डाल देना है और आप किसी मिक्शर की साहता से इन्हें मिक्स कर सकते हैं अदरवाइस आप मैनुवली भी लेवर की साहता से जेली जो आती है हाथ की उसके थुरू इसको मिक्स कर सकते हैं और मिक्स जब अच्छी तरह से हो जाए तो उससे पहले आपको तूड़ी में यह भी देख लेना है कि हर जगए यह पहुंचा ह है या नहीं साथ में मुष्चर कंटेंट भी चेक कर लेना है कि मुष्चर कितना है तब ही इन्हें मिक्स करने से पहले यह सारी चीजों का आपको ध्यान रखना आती आवस्चक है और दोस्तों यह भी आपको ध्यान रखना है कि इसमें से जो भी आपका रो मेट्रियल है एक तिहाई जो भी फर्टिलाइजर है वो छोड़ देने हैं जिससे कि नेक्स्ट पल्टाई पे आपके वो काम आ सके और दूसरा दोस्तों जो चोकर है वो चोकर आप साप सुद्ध यूज करें उसमें किसी तरह के कीडे ना हो दर्वाइज वो जो लार्वा उनका बनता है तो बाद में कमपोस्ट में अंडे उसके रह जाते हैं तो कही लोगों के कमपोस्ट में कुछ एक बिमारियां लग जाती है तो शुरुआत में ही कूसिस करें कि आप अच्छी क्वालिटी का चोकर लें इसके बाद आप यहां इस तरह से जो है साड़े पांच से छे फेटूंचा धेर बना देना है धेर बनाने का में परपस यही होता है फ्रेंड्स की जो आपका डिकमपोस्ट का वो सही से हो जाए अदर्वाइज इसके अंदर हीट जनरेट नहीं हो पाती है यह हम अपने टेक्टर की मदद से इस त इस तरह से आपको पूरा डेर बनाने के बाद आपको कम से कम 6 फेट हाइट उसकी रखनी है तो आप इसमें देख भी पा रहे होंगे कि हमने जो है डेर की हाइट काफी कर दी है इसके बाद आपको इसको 6 से 7 दिन के लिए छोड़ देना है और उसमें बीच बीच में आपक स्प्रे करते रहना है जिससे की नमी जो है इसकी कम ना हो दोस्तों मुझे उम्मीद आप यहां तक दी गई जानकारी समझ पाई होंगे